Hello everyone, my name is Gaurav, welcome to the WsCube Tech. WsCube Tech में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप सभी को पता है, हमारे ड्राइंग टूल्स चल रहे हैं AutoCad के अंदर, और AutoCad के अंदर आज हम डिस्कस करने वाले हैं Ray Command को। Ray Command को किस तरह से यूज किया जा सकता है, इसका पर्पस किस तरह से यूज किया जा सकता है, मतलब बेसिकली इसका ड्राइंग पर्पस में किस तरह से यूज किया जा रहा है, इसको हम देखने वाले हैं। तो बेसिकली देखिए, आप आज हम डिस्कस करने वाले हैं प्रॉपरली Ray Command के ऊपर। देखिए Ray Command और आपके पास इससे पहले जब हमने डिस्कस किया था एक्सलाइन कमांड के अंदर, तो बेसिकली मेजर डिफरेंस क्या है एक्सलाइन कमांड और Ray Command के अंदर। तो देखिए Ray Command जो होती है आपकी एक पर्टिकुलर पॉइंट से स्टार्ट होती हुई इनफाइनाइट लाइन तक जाती है, लेकिन जब हमने एक्सलाइन कमांड को यूज किया था तो एक्सलाइन कमांड के अंदर यहाँ पर हमने देखा था कि आपके पास जो लाइन थी वो माइनस इनफाइनाइट टू कहां तक जा रही थी, प्लस इनफाइनाइट तक जा रही थी। तो यहाँ पर जो Ray Command है वो यहाँ पर एक पर्टिकुलर पॉइंट स्टार्टिंग पॉइंट से लगाकर आपके पास जो डायरेक्शन है, आप जिस भी डायरेक्शन में देना चाहेंगे आप उस डायरेक्शन के अंदर उसको ड्रॉ कर सकते हैं। देखिए हम AutoCad के थ्रू समझते हैं कि AutoCad के थ्रू हम किस तरह से यहाँ पर Ray Command को यूज कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर बात करें AutoCad के अंदर, तो चलते हैं AutoCad के अंदर। तो देखिए हम AutoCad के अंदर आ चुके हैं। अब AutoCad के अंदर बात करें यहाँ पर, तो किस तरह से यहाँ पर Ray Command को यूज कर सकते हैं। तो देखिए आप सबसे पहले ड्राइंग ड्राइंग टैब में जाएंगे। ड्राइंग टैब के बाद मैं जाके यहाँ पर देखिए सबसे पहले हमने बात की थी एक्सलाइन कमांड की, उसके जस्ट पास में आपको दिखेगा रे, यस Ray Command का यूज दिखेगा यहाँ पर। अब जरा बात करें Ray Command का बेसिकली पर्पस क्या है, आप डायरेक्टली किस तरह से Ray Command को यूज कर सकते हैं। तो देखिए इसका जो शॉर्टकट की है, जरा देखिए शॉर्टकट की की बात करें तो आपको एंटर करना पड़ेगा R A Y ray and enter use करेंगे। तो जैसे ही आप आर ए वाई एंटर करेंगे तो यहाँ पर आपका Ray Command यहाँ पर इनेबल हो जाएगा। अब चलते हैं यहाँ पर AutoCad के अंदर। तो देखिए AutoCad के अंदर जाने पर यहाँ पर हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, रे एंटर करना पड़ेगा। तो R A Y ray enter करेंगे तो यहाँ पर Ray Command ओपन हो चुका है, आपका Ray Command स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पर लिखा हुआ है रे स्पेसिफाई स्टार्टिंग पॉइंट, तो यहाँ पर हमें किसी भी रे का ड्रॉ करना है तो आपको एक स्पेसिफाई फर्स्ट पॉइंट देना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैंने स्पेसिफाई एंटर कर दिया है यहाँ पर। अब लिखा है स्पेसिफाई थ्रू द पॉइंट, तो स्पेसिफाई थ्रू द पॉइंट का मतलब क्या हुआ, आप किस एंगल के थ्रू यहाँ पर रे को देना चाहेंगे। तो बेसिकली मैं इस एंगल के थ्रू यहाँ पर रे को देना चाहूंगा। यहाँ पर देखिए आपकी जो इच्छा है वहां पर आप इसे रे को ड्रॉ कर सकते हैं। क्लियरली आपको समझ में आ चुका होगा कि Ray Command किस तरह से यूज करना है। बहुत ही सिंपल है ये Ray Command. देखिए Ray Command का बेसिकली यूज कहां पर आने वाला है, किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट के थ्रू आप किसी भी पार्ट्स को बाइसेक्ट करना चाहते हैं। बाइसेक्ट करने का मतलब आप छोटे छोटे पार्ट्स में पार्ट करना चाहते हैं तो वहां पर आप इस Ray Command का यूज कर सकते हैं। क्लियरली आपको समझ में आएगा। अब जरा देखिए बात करें यहाँ पर, ये तो हमने अनसिमेट्रिकली Ray Command को यूज किया है, लेकिन हम चाहते हैं यहाँ पर एक पर्टिकुलर एंगल के साथ यहाँ पर Ray Command ड्रॉ हो। देखिए सबको पहले हटा देते हैं कंट्रोल ऑल करके। यहाँ पर Ray Command को हम बाय यूज करेंगे यहाँ से, देखिए यहाँ से भी यूज कर सकते हैं। तो पहले पर्टिकुलर पॉइंट दे दिए यहाँ पर। अब मैं चाहता हूँ यहाँ पर एंगल दे, यस एंगल देना चाहते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए एंगल कैसे दे सकते हैं, जैसे हमने इंक्लाइंड लाइन ड्रॉ करने के लिए एंगल को ड्रॉ किया था उसी तरीके से यहाँ पर कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने क्या किया, ग्रेटर देन का साइन लगा दिया यहाँ पर। अब मुझे एंगल देना है तो एंगल दे दिया है मैंने यहाँ पर कितना, 45 एंटर कर दिया। तो 45 एंटर करने पर ये मेरे जो Ray Command है वो बेस लाइन के साथ, यस बेस लाइन के साथ एंटी क्लॉकवाइज यहाँ पर 45 डिग्री का एंगल दे चुकी है। क्लियर, ओके। अब यहाँ पर बात करें हमारे पास, देखिए यहाँ पर 45 के बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है आप यहाँ पर कौन सी ऊपर रे लेना चाहेंगे या डाउनवर्ड रे लेना चाहेंगे। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर देखिए अपवर्ड रे ले चुका हूँ।
क्लियरली अब आपके पास पूछी जा रही है नेक्स्ट रे आप किस तरफ लेना चाहेंगे, तो यहाँ पर नेक्स्ट रे आप लेना चाहेंगे, जैसे भी आपके देखिए मैंने एंगल दे दिया है यहाँ पर 60 डिग्री, तो एंटर किया मैंने 60 डिग्री, तो यहाँ पर आपके बेस लाइन के अलोंग आपके पास क्या हो गया 60 डिग्री की रे यूज हो चुकी है। अब आप यहाँ पर डाउनवर्ड या अपवर्ड, तो मैंने किया है डाउनवर्ड या अपवर्ड, तो मैंने यहाँ पर अपवर्ड ले लिया, तो आपके पास रे हो चुकी है। देखिए रे कमांड और एक्स लाइन कमांड में आपने देखा होगा बेसिक डिफरेंस, एक्स लाइन थी वो minus infinite to plus infinite तक जा रही थी, लेकिन आपकी जो रे कमांड है, रे लाइन है, यहाँ पर रे लाइन आपकी क्या हो रही है, एक पर्टिकुलर स्पेसिफाइड पॉइंट के थ्रू यहाँ से क्या जा रही है, इनफाइनाइट तक जा रही है। क्लियर हो गया यहाँ पर, बहुत ही सिंपल कमांड है रे कमांड। अब जरा देखिए यहाँ पर यूज कहाँ देख रहे हैं, देखिए यहाँ पर मैं AutoCad के थ्रू समझाऊं, यहाँ पर यूज कहाँ देख रहे हैं यहाँ पर Ray Command का। तो देखिए रे कमांड का यूज जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि यहाँ पर आपके पास एक सर्कल है, सर्कुलर कोई भी शेप है, उस सर्कुलर शेप को आप पर्टिकुलर एक सेक्शन में डिवाइड करना चाहेंगे, यस पर्टिकुलर एक सेक्शन के अंदर डिवाइड करना चाहेंगे, तो वहां पर आप रे कमांड का यूज करके भी कर सकते हैं। क्लियर आपको समझ में आ चुका होगा कि रे कमांड का यूज किस तरह से करना है। तो बहुत सिंपल है, यहाँ पर इसका जो शॉर्टकट कमांड है वो यहाँ पर आर ए वाई एंटर है। क्लियर, आर ए वाई एंटर करेंगे या फिर आप बाय कमांड टूल्स के अंदर जा सकते हैं। यस, आपके पास जो ड्राइंग टूल्स है वहां पर भी जाके आप इस रे कमांड को इनेबल कर सकते हैं। क्लियर हो गया यहाँ पर। अब मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.